नमस्कार, मेरा नाम है सनी सारद और आप देख रहे हैं the Followup. ओरमांझी हत्याकांड की गुत्थी सुलझ गई है। मुख्य आरोपी शेख बिलाल और उसकी पत्नी अफसाना को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। लेकिन सूफिया परवीन का क्या हुआ? वह सूफिया जो सिर्फ प्यार चाहती थी, प्यार चाहने के लिए और दुनिया बसाने के लिए ही सबसे पहले शादीशुदा खालिद से उसने शादी की। उसके बाद उसे पता भी नहीं था कि बिलाल शादीशुदा है और उसने बिलाल से भी शादी कर ली। उस सूफिया परवीन, परवीन को क्या मिला? मौत मिला। आपको जानकर हैरानी होगी कि सूफिया पिछले कई महीनों से सिर्फ एक कपड़े में अपना जीवन गुजर बसर करती थी। आज इस रिपोर्ट में हम आपको सूफिया परवीन से जुड़ी हुई कई महत्वपूर्ण जानकारी देंगे। साथ ही जिस तरह से हमारे कई दर्शकों ने यह मांग की थी पूरे घटनाक्रम पर एक पूरी तरह से रिपोर्ट बनाएं, तो हम कोशिश करेंगे कि आज पूरे घटनाक्रम को भी आपको ज़रूर बताएं। आज jharkhand पुलिस मुख्यालय में डीजीपी एमवी राव ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर इस ओरमांझी हत्याकांड का एक तरह से खुलासा किया और उन्होंने कहा कि जो भी पुलिस के ऑफिसर इस मामले में लगे थे, इस ब्लाइंड केस को सुलझाने में लगे थे, उन्हें सम्मानित किया जाएगा। जाहिर सी बात है कि 3 जनवरी को ओरमांझी थाना क्षेत्र के जंगल से जब नग्न अवस्था में एक धड़ बरामद हुआ था तो किसी को कुछ भी नहीं पता था। नहीं पता था कि आखिर ये किसका धड़ है, किसने हत्या की और कौन लोग इसमें शामिल है। अभी तक जो खुलासे हुए हैं उसमें कई तरह की बातें निकलकर सामने आ रही है, लेकिन हकीकत क्या है वह भी हम आपको बताएंगे। 3 जनवरी के बाद से ही पुलिस लगातार इस मामले की तहकीकात में जुटी थी। हमारे और आप तक जो जानकारी है यही जानकारी है कि पुलिस को किसी गुप्तचर ने सूचना दी थी कि चान्हो से एक लड़की गायब है और उसके बाद, अ, पुलिस का इन्वेस्टिगेशन कहा जा सकता है कि सही दिशा में चला, ऐसा हम लोग अब तक सुने हैं। लेकिन the Followup को जो जानकारी है उसके अनुसार बिलाल के बारे में पुलिस को चान्हो से जब परिवार सामने आया उससे पहले ही पता चल चुका था। दरअसल 3 जनवरी को जब ओरमांझी के जंगल से शव बरामद हुआ और पुलिस लगातार इस मामले की जांच में जुटी थी, तो पहले घटना स्थल पर गिरे खून के हल्के से धब्बे को देखकर यही अंदाज़ा लगाया गया कि शायद युवती को कहीं और मारा गया है और लाकर यहाँ पर फेंक दिया गया है।
लेकिन उसके बाद जब डीआईजी और पुलिस के बड़े अधिकारी वहाँ पर पहुँचे और घटनास्थल पर जहाँ पर ब्लड गिरे थे उस वहाँ की मिट्टी को निकाला गया तो पता चला कि करीब डेढ़ से दो फीट अंदर तक ब्लड गया है। इसका मतलब ये साफ हो चुका था कि सूफ़िया की हत्या ओरमांझी के उसी जंगल में की गई थी। यहीं से पुलिस की जांच जो है थोड़ी तेज हुई और सही दिशा में जानी शुरू हुई। पुलिस के अधिकारियों ने उसके बाद घटनास्थल के करीब दो किलोमीटर के एरिया के सभी वांछित और बड़े क्रिमिनल को खोजना शुरू किया। दरअसल पुलिस का शक बड़े अपराधी की ओर इसलिए गया क्योंकि पुलिस यह मानकर चल रही थी कि जिस तरह से पूरे घटनाक्रम को अंजाम दिया गया है इसमें किसी शातिर का ही हाथ हो सकता है, क्योंकि पहले शरीर से सिर को अलग कर देना, इसका मतलब पहचान को मिटाना, और दूसरा जो कपड़ा पहना है, पहनी थी सूफ़िया, उसे भी जला देना। तो पुलिस ने आसपास के दो किलोमीटर के एरिया में जब क्रिमिनल को ढूंढना शुरू किया तो दो अपराधियों का नाम उसमें आया था, जिसमें कि एक नाम बिलाल था। पाँच जनवरी को पुलिस बिलाल के मोबाइल नंबर और फोटोग्राफ्स की तलाश कर रही थी। तब तक ये बात बिलाल को पता चल गया और बिलाल अपने चंदवे के घर से फरार हो गया। उसके बाद चान्हो से परिवार सामने आया और उसने पूरी कहानी बताई और फिर बिलाल का नाम सामने आया। दरअसल जो शव है, जो तस्वीरें अगर आप तक भी सोशल मीडिया के जरिए पहुंची थी, विभत्स तस्वीर, उस शरीर में कहीं जख्म नहीं था, सिर्फ जो लड़की थी उसके प्राइवेट पार्ट पर भी जख्म था। पुलिस ने खुलासा करते हुए यह भी बताया है कि सूफ़िया परवीन की हत्या बिलाल और उसकी पत्नी ने जरूर मिलकर की, लेकिन सूफ़िया के प्राइवेट पार्ट पर बिलाल की पहली पत्नी ने हमला किया था और वह हमला गुस्से में किया गया था। दरअसल पुलिस ने जब बिलाल की तस्वीर जारी करते हुए उस पर इनाम की घोषणा की और लोगों से कहा कि अगर इसे पहचानते हैं तो आप बताएं, उसके बाद यह निकलकर सामने आने लगा, मीडिया में भी यह खबर लगातार आई कि बिलाल की पत्नी सूफ़िया थी, दूसरी पत्नी थी, और यही वजह है कि बिलाल ने हो सकता है कि दोनों के बीच कोई आपसी विवाद रहा हो और उसकी हत्या कर दी गई हो।
बिलाल की पत्नी सूफिया दूसरी जरूर थी, लेकिन पुलिस ने यह भी बताया कि मई 2020 में बिलाल को आर्म्स एक्ट में सूफिया ने ही जेल भिजवाया था और जेल भिजवाने का सबसे बड़ा कारण यही था कि सूफिया नहीं चाहती थी कि बिलाल अपनी पहली पत्नी के साथ रहे, लेकिन बिलाल अपनी पहली पत्नी को नहीं छोड़ना चाहता था क्योंकि उसके दो बच्चे थे। सूफिया बिलाल पर अक्सर यह दबाव डालती थी कि वह अपनी पहली पत्नी को छोड़ दे, लेकिन बिलाल छोड़ना नहीं चाहता था और ये विवाद इतना गहराता गया कि बिलाल ने सूफिया को रास्ते से हटा दिया। एक बात और जो पहले निकलकर सामने आ रही थी कि सूफिया बिलाल के घर पर ही रहती थी, लेकिन अब जो बात निकलकर सामने आई है उसके अनुसार सूफिया बिलाल के घर पर नहीं रहती थी। अक्टूबर 2020 में बिलाल आर्म्स एक्ट के मामले में जेल से बाहर निकला। जेल गया हुआ था मई में, मई 2020 में, और अक्टूबर 2020 में वह जेल से बाहर निकला। उसके बाद से सूफिया बिलाल के पास नहीं रहती थी। सूफिया लोधमा में बिलाल की बहन के पास रहती थी। पुलिस सूत्रों ने बताया कि सूफिया के पास सिर्फ एक ही कपड़े थे। जब वह घर में रहती थी तो वह बिलाल की बहन की नाइटी पहनकर रहती थी और जब भी बाहर जाती तो वही एक सलवार सूट जो सूफिया के पास था वही पहनकर अक्सर वह निकला करती थी। हो सकता है कि यही वजह हो कि बिलाल ने हत्या करने के बाद सूफिया के कपड़े भी जला दिए थे। सूफिया के घर वालों से जिस तरह से हमने बात की थी और उन्होंने बताया था कि खालिद ने जब सूफिया को छोड़ा था उसके कई महीने बाद वो लौटकर घर आई थी, लेकिन उसके बाद फिर वो कहाँ गई इसकी जानकारी किसी के पास नहीं थी। दरअसल घर से जाने के बाद, यानी कि चाहनों के अपने घर से जाने के बाद सूफिया बिलाल की बहन के पास जाकर रहने लगी थी। अब सवाल उठता है कि अगर सूफिया बिलाल की बहन के पास रहती थी तो बिलाल के पास कैसे आई और यह घटना को अंजाम आखिर कैसे दिया गया। दरअसल बिलाल सूफिया को रास्ते से हटाना चाहता था, बिलाल और उसकी पत्नी अफसाना दोनों मिलकर। तो बिलाल ने सूफिया को बताया कि खालिद जो बिलाल का पहला पति है उससे उसका जो विवाद चल रहा है उसे वह सलटा देगा और कुछ पैसे के लेन देन को लेकर इसे सलटाया जा सकता है। इसी बात को लेकर लोधमा से सूफिया को लेकर बिलाल चंदवे पहुंचा। लोधमा से जब बिलाल चंदवे के लिए आ रहा था उस वक्त बिलाल मोटरसाइकिल चला रहा था, सूफिया बीच में बैठी थी और पीछे बिलाल की पहली पत्नी अफसाना बैठी थी।
घटनास्थल पर ले जाने के बाद बिलाल ने पहले गला दबाकर सूफिया को बेहोश किया, उसके बाद उसके गला को काट दिया। लेकिन फिर भी बिलाल की पत्नी अफसाना का गुस्सा शांत नहीं हुआ और उसके शरीर के प्राइवेट पार्ट पर उसने कई बार जख्मी किए। दरअसल ओरमांझी हत्याकांड का पूरा मामला बिलाल, सूफिया और खालिद के इस ट्रायंगल में फंसा हुआ है और यही वजह है कि जब सूफिया की पहचान हो गई और उसके बाद पुलिस को मामले को सुलझाने में या फिर कहें इस गुत्थी को सुलझाने में बहुत देर नहीं लगी। पुलिस यह साफ तौर पर मान रही है कि जिस तरह से खालिद के पास सूफिया पहले रहती थी, उसके बाद खालिद से उसका विवाद हुआ और सूफिया बिलाल के पास रहने लगी। इसमें खास बात यही है कि खालिद से अलग होने के बाद सूफिया का कोई तलाक नहीं हुआ और बिलाल के साथ वह रहने लगी। जैसा कि बताया जा रहा है कि बिलाल के साथ वह शादी कर चुकी थी, लेकिन सूफिया और बिलाल एक साथ रहने तो लगे, लेकिन सूफिया को जब इस बात का पता चला कि बिलाल पहले से शादीशुदा है और उसकी एक पत्नी है और दो बच्चे हैं, तो वह अपनी पत्नी को तलाक देने के लिए कहने लगी। लेकिन बिलाल इस पर राजी नहीं हुआ और इसी बात को लेकर पूरा विवाद बढ़ा। लेकिन पुलिस सूत्रों ने बताया कि जब बिलाल की गिरफ्तारी हुई, पुलिस को यह गुप्त सूचना मिली कि बिलाल एक ऑटो पर चढ़कर भाग रहा है और कूटे से उसकी गिरफ्तारी हुई। पुलिस जब ऑटो के पास पहुंची तो बिलाल ऑटो से कूदकर फिर भागने लगा। खेत में दौड़कर ranchi के एसआईटी जो बनी थी इस पूरे मामले के लिए, ranchi पुलिस की जो एसआईटी थी, उसने खेत में दौड़कर बिलाल को पकड़ा। बिलाल जो पीले रंग का जैकेट पहना है वही पहना हुआ था, टोपी पहना था और चेहरे पर मफलर बांधा हुआ था। बिलाल को पुलिस ने जब अरेस्ट किया और पूछताछ शुरू की, शुरू में बिलाल ने पूरे घटनाक्रम से इनकार किया। उन्होंने अपनी संलिप्तता नहीं बताई। उन्होंने कहा कि इस मामले में उसकी कोई संलिप्तता नहीं है, उसे फंसाया जा रहा है। लेकिन जब बिलाल और उसकी पत्नी अफसाना दोनों को आमने सामने बैठाकर पूछताछ किया गया, उसके बाद बिलाल ने पूरी कहानी बता दी और इस घटना में अपनी संलिप्तता स्वीकार ली। लेकिन पुलिस सूत्रों ने बताया कि बिलाल को अभी भी रत्ती भर भी अफसोस नहीं है कि उसने अपनी दूसरी पत्नी सूफिया परवीन की हत्या की है, निर्मम हत्या की है, गला काट कर हत्या की है।
पुलिस सूत्रों ने यह भी बताया कि बिलाल लगातार कहता रहा कि सूफ़िया अच्छी लड़की नहीं थी और उसे मारकर उसने कोई गलत काम नहीं किया है। शुक्रिया।
Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.